तो दृढ़ता और एकाग्रता, वैसे एकाग्रता जब दृढ़ता होती है तो एकाग्रता आ जाती है। कोई बात में हम दृढ़ हो जाते हैं ना तो एकाग्र हो जाते हैं, और जब एकाग्र हो जाते हैं तो दृढ़ता भी आ जाती है। जैसे एक, एक ही है जिसका, जैसे रिश्ता भी है ना, बहुत चू बहुत होते हैं तो समझ में नहीं आता है क्या करे नहीं करे। जब एक पर बुद्धि चली रुक जाती है तो फिर अब, अब फिर वो रिश्ता स्ट्रेंथन भी हो जाता है। तो एकाग्रता होती है तो दृढ़ता हो जाती है, स्ट्रेंथनिंग हो जाती है। दृढ़ता होती है तो एकाग्रता, और दृढ़ता से सफलता होती है, दृढ़ता ही सफलता है। क्या कहेंगे? दृढ़ता, बाबा ने जैसे कहा कि जितनी दृढ़ता, जहां दृढ़ता है वह सफलता है ही है। तो दृढ़ता ही सफलता है या दृढ़ता होने के बाद सफलता होती है? <laughs> देखो, दृढ़ता हो गई मतलब सफलता, दृढ़ता अपने आप में एक सफलता है, डिटर्मिनेशन है ना। तो दृढ़ता ही सफलता है। तो इसलिए दृढ़ता मतलब क्या? तो योगी के लक्षण दो होते, वैसे भी कोई भी योगी होता है ना, उसके दो लक्षण योगियों के क्या माना जाता है कि एकाग्र बुद्धि है, वो तपस्वी स्वरूप में एकाग्रता दिखाते और उनमें दृढ़ता बहुत होती है। मतलब बाकी जो लाइफस्टाइल है, उनकी जो लाइफस्टाइल है उसमें दृढ़ता होती है ना कि इतने बजे उठना ही है। अनुशासन, अनुशासन भी एक दृढ़ता का प्रतीक है, डिसिप्लिन। तो योगियों में ये होता ही है। तो हमारा भी योगी आत्मा, प्रयोगी, मतलब ये दो चीज होगी है, दृढ़ता और एकाग्रता। अगर संकल्प कर लिया ना तो फिर कर लिया, फिर पीछे नहीं हटना है। क्योंकि क्यों पीछे नहीं हटना है? जिद नहीं है, सोच समझ के किया है जो भी हमने किया है। तो इसलिए दृढ़ता, और दूसरा दृढ़ता अर्थात ही विश्वास। दृढ़ता माना विश्वास, दृढ़ता माना निश्चय नहीं, विश्वास, फेथ। और दृढ़ता माना बाबा कराएगा ही।
नेक्स्ट संग कि बाबा कराएगा, ये तो हो ही जाएगा, ये वाली फीलिंग आ जाए। वैसे भी जो बाबा ने उस दिन कहा था ना, कार्य की समाप्ति से के पहले विजय दिखाई दे, कोई वही विजय हुई पड़ी है को बाबा ने कितना क्लियरिटी दी। जैसे वही होता है ना कि मैच जीतने वाली है उसके पहले से दिखाई दे कि मैच जीतने वाली, कब से, किसका पहले से दिखाई देता है। अभी मैच पूरा नहीं हुआ लेकिन ये क्लियर है कि यही जीतेगी, क्योंकि जिसका पहले से वो रिकॉर्ड ही ऐसा है। तो इसी तरह दृढ़ता माना इतना अभी कार्य हुआ नहीं है लेकिन दिखाई दे कि बाबा कराएगा ही, ये है बाबा कराएगा ही, दिखाई दे और ये तो हो ही जाएगा, ये दृढ़ता। तो ये सब स्टेटमेंट्स हर कर्म में आता है, खाली ये नहीं कोई सेवा का कर्म, लेकिन कोई भी श्रेष्ठ कर्म में जहां हमको, जैसे जॉब के लिए भी है, कोई न्यू एडवेंचर के लिए भी जा रहे हैं तो भी ये सब यूज हो सकता है ना, बाबा कराए। उसके लिए पहले से संग, सेवा उस आत्मा की जिसके पास हम जा रहे हैं, उस आत्मा की ज-, जब मनसा सेवा स्वयं की या उस आत्मा की होती है तो फिर हो जाती है। पहले से हम डरते हैं ना, जैसे अगर सपोज कोई जॉब का ही है, कोई कुछ और बीमारी, मतलब कुछ भी ऐसी है, पहले से डर रहे होते हैं, तो पहले से मनसा को हमने कमजोर कर दिया, अर्थात परिस्थिति को हमने कमजोर कर दिया, मतलब परिस्थिति मेरे फेवर में नहीं। इसलिए होमवर्क ये है, आज का सोमान भी है, मैं अशरीरी तपस्वी आत्मा हूँ और हर कार्य में विजय। बार बार ये आज का है ना सोमान, 31 जनवरी तक रोज आ रहे सोमान, हर कार्य में विजय, कार्य की समाप्ति के पहले, ये वाली फीलिंग। कुछ भी हुआ, हमने, हमको किसी से बात ही करनी है, विजय हुई पड़ी, मतलब अभी बात की भी नहीं है उससे, लेकिन फीलिंग हो कि ये तो हमारे फेवर में है, ये हो सकता है। अभी बात की नहीं, पता नहीं क्या होगा, हो सकता है बहुत बड़ा डील भी हो, लेकिन ये तो हमारे फेवर में। <laughs> वो कब होगा, उसके लिए ये विजन की प्रैक्टिस जो हमने उस दिन भी जो टेलीपैथी वाला में हम लोग ने सीखा था ना कि विजन बनाने की प्रैक्टिस हो। बीमारी है, अभी दिखाया नहीं डॉक्टर को, लेकिन यह है कि ये तो ठीक हो ही जानी है, ऐसा हो सकता है। कार्य की समाप्ति के पहले।
ये बहुत अच्छा है ना स्टेटमेंट इस बार की मुरली में। हम्म, ये अंडरलाइन करना है, तो मैंने तो अंडरलाइन किया है। और बाकी वो शरीरी वाला इंजेक्शन जो हम पिछले हफ्ते से कर रहे हैं, बाबा के नेत्रों से divine rays in my in eyes, क्योंकि आज अशरीरी तपस्वी आत्मा है ना, जब भी कुछ ऐसी बात हो ना, एकदम बाबा की नेत्रों से नेत्र मिलाए, ऐसी दिव्यता आएगी जो इंजेक्शन का रियली वो परिस्थिति से एकदम डिटैच हो जाएंगे। ट्राई किया है, करके देखना, एकदम नेत्रों से नेत्र मिलाना वतन में जाके, ये बहुत अच्छा अभ्यास है। ये है अशरीरी तपस्वी आत्मा। तो इजी है, होमवर्क इजी है, सभी कर रहे हैं।